हेलो फ्रेंड्स आप स्वावी का मेरे चैनल टेक्निकल इस्टिट ने फिर से बहुत बहुत स्वागत है और आज हम पढ़ने जा रहा है अप्लाड मेकानिक्स में मसीन चैप्टर जो चैप्टर जो चैप्टर है उसमें डिफेरेंशिल वीलेंड एक्सल मसीन देख चुके हैं करते हैं अब इससे पहले आपने वह वीडियो अगर नहीं देखा तो आपको कम समझ में आएगा इसलिए आप उससे पहले जाके जरूर देखें ठीक है उपर आइकन आ रहा है उसमें देख लीजेगा अब इसका कंस्ट्रक्शन कैसे कैसे है और यह कैसे काम करता है ठीक है देखिए मैं उस्तों इफैले से बना के रख सकता था लेकिन आपको टाइम इतना नहीं लगेगा आप देखीएगा ध्यान से फटाफट बनाएंगे यह यह टो इसमें बड़ा धोरा आ होता है और एक आपका बड़ा पईया होता है तो नाम इसका वैसांद्री पईया ददा दुरी है तो पईया तो लगई होगा कम से कम बासन में आ रही है आपको देखी हमने पईया बनाया अब यहां आगे क्या है कि आपका देख पारे हैं सही से इसे थोड़ा सा मिल्ड में बनाईएगा आप लोग ठीक है दिखाए देरा आपको क्लियर कट तो इसमें देखी दो आपके व्यास वाले दोरे यहां पर लग गए हैं इसलिए इसका नाम व्यासांतरी है अब यहां क्या होता है कि इसके दोनों सिरों पर यहां पर बेरिंग्स लगे होते हैं इधर जिस पर यह सदा होता है आप लोगों ने चक्की देखिए न चक्की आटा की चक्की तो उसमें देखते हैं गोल गोल जो लगा होता है उसमें यह गूंता है पहिया ऐसे गूंता है तो अब दिखी इसका अएक समय लेते हैं इसमें क्या है तो यह बड़ा वाला है न यह यह आपका क्या है यह आपका पहिया आ कि विल है इसका नाम है कि》 और इसका डाया भूंपीय है यह जो है अपका यह आपका इस बड़ी और मेरे बाद भू बढ़ी आपim कि अब्र कि इसका और इसका जो डाया है मेरे भाई वह डें वन यह जो है आपको दिखाई दे रहे हैं यह आपकी छोटी दुरी है कि छोटी दुरी दिने इसमालर एकसल और इसका डाया कितना मेरे भाई तो आप देखिए करना या पिस यह तो फोड़ी सी बात ध्यान लाट कि यहाँ जो बड़ा वील जो है यही पर आमें प्यायास पी लगादेना है कि नीचे की तरफ नीचे कि तरफ इसका यांद रखना कि हमने स्कॉच ट्रcev यहां पर एक घरनी लगा देते हैं जो हमारी मूवेवल पुली होती है और इसी मूवेवल पुली पर जो बाहर उठाना होता ना उसको डबलू को यहीं लटका दिया जाता है और यह उपर की तरफ उठता है अब यह जो रस्ती जो पीछे से आ रही थी यह वाली चोटे दोरे से चोटे दोरे जो हमारा चोटे दोरे का नाम भई यह सी था ना चोटे दोरे सी से जो रस्ती आ रही थी यह रस्ती कहां गई है यह रस्ती इदर गई है किस तरीगे से कि अभ़ें देखा लूटी ट्रिक में यह बता रहा हुआ कि अगर इसमें रस्ति आ ऊंद्रो पीछे से आरी तो इसमें भी पीचे से आनी चाहिए ठीक है और इसमें रस्ति-समें वाले वो सेम होने चाहिए मतलब इसमें अगर क्लॉकवाइज है तो इस वाले में भी इस वाले में भी एंटिक्लॉक्वाइज होगा किलियर है यहां तक आपको समझ भारी अब देखिसमें इसका construction इसमें पूरा मैंने लिख रखा है इतना कोई टफ नहीं है फटा-फट देख लीजिए यह मसी सब्सक्राइब बड़े व्यास का दोरा बी तथा छोटे व्यास की दुरी सी होती है इसमें तीनों एक ही अच पर आपस हमें बद होते हैं आपने देखा तीनों लोग कहा तीन इसमें इसमें ऊफ से से महीं आप इसमें इस सकते हैं देगां आगे देख लेते हैं अब इसमें क्या होता है सुतन सरे पर हमने क्या कर दिया यह आराम से बेरिंग उपर घुम सकता है तो दूसरी डोरी वी तथा सी के मत लपेटी जाती है आतो अरे पर श्यवर्य वहां से बा ziemlich दूड़िंग उसी के लेंग आप इसे फ्रेंग दिशा में लपेटी जती है दोरे C तता पैये A पर डोरी एक दिसा में लपटे जाती है तो क्या होता है कि जो अमारा पैया यहां से बात आ रही है आपको समझ में बिल्कुल एकदम समझ में आ रही है ज्यादा वीडियो लंबा नहीं हो जाएगा अब आप देखिए आगे करना क्या है इसमें कि प्रियास पी का लगा जा रहा है बड़े पर तो इसमें देखो सबसे पहले यहां पर लिख लेते हैं मा माना पाईय का व्यास बड़ाबर क्याप्टल दी तो पाईय एक ना लेड़ डाया ओफ क्याप्टल लेड़ डाया ओफ वील इस क्याप्टल डी और बड़े दोरे का व्यास बड़े दोरे बी बगल में लिखना चाहिए था बड़े दोरे बी का व्यास बराबर हमने माल लिए डी वन और छोटे दोरे सी का व्यास बड़े डाया ओफ स्मॉलर एक्सेल इस डी यह अब आप देखिए यहाँ पर क्या है कि हम प्रियास पी किस पर लगा रहा है बड़े पर यह पर तो मैं इसमें आप से पूछ हूँ कि प्रियास पी द्वारा चली की दूरी कितनी है चली गई दूरी यानि डिस्टेंस मूट इफर्ट इन वन रिवल्यूशन इस वाट तो आप देखिए इसका जो सरकम्फिरेंस होगा उतने एक चक्कर में चल पाएगा रस्ती उतनी चक्कर में ऊपर या नीचे चलेगी तो हमें नीचे चलानी अभी तो अब आप देखिए कि यहां पर क्या होता तो आप यहां पर क्या लिख सकते हैं पाई दी तो आप यहां पर लिखेंगे डिखिए पाई नीचे की तरफ यह चलेगा और यह आपका clockwise direction में घूमेगा है ना इस तरीके से घूमेगा हाँ clockwise direction में घूमेगा तो क्या होगा यहां से तो रसी खुलती चली जाएगी और यहां पर लबटती चली जाएगी तो आप देखेंगे खुलने वाले की मात्रा आपकी ज्यादा होगी और लबटने वाले की मात्रा थोड़ी सी कम होगी तो इन दोनों के धुरियों के जो सरकम्फीरियंस हैं उनके अंतर का आधा हिस्सा यह उपर उठेगा यह बात मैंने आपको पीछे वाले में बताई थी डिफ्रेंसियल वाले में आप यह थोड़ी सी जुगार याद रखिए कि हमेशा जो आधा हिस्सा होता ना वह उ दूरी क्या होगी भाड़ोली दोर एक चक्कर में चलिए दूरी बताई फटाफट तो मैं आपको बताया क्या होगा पाई डीवन माइनस पाई डीटू अपाउन टू क्यों अब तो कुछ बचा ही नहीं इसमें सीधा सीधा आपको क्या करना है विलोस्ट्री एश्यों का फ कि नहीं आदे तो समझ लो कि काम खतम हो गया पी द्वार चलिए दूरी कि इस्टेंस मूट वाइफ़र्ट पी अपन डबलू द्वार चलिए दूरी कि आउब कि इस आउयरा आई तक है कि दिखाई देरह आपको फ़ोर चलीकी दूरी आपने देखल लिया था पाई कैटर टी दूरी आपने देख लिया था पाई डीवन माइनस पाई डीटू अपॉन में टू थी टू पर चला जाएगा पाई कॉमन लेकर गाय वह जाएगा यहां तो यह आपका अंसर है यह आपका क्या है फइनलस यहां तक बास समझाँ आगी आपको यहां क्या है फटापट बताहिए ब्लॉट तो फर्मूली याद होने चीए जल्दी क्या है आपको अनूरे का आप लिए प्जापर समझ पाएंगे कि क्या पूछ रहा है क्या क्या ठीक है तो आपको बास समझ आपको बिल्कुल क्लियर हो रहा है आप डियाग्रम का नाम भी पेपर में फटा फट नहीं आप नीचे लिखेंगे बहुत सुंदर सुंदर ठीक है डिफरेंचियल वी एक्सेल आपको पर नाम भी लिखना होगा नीचे आपर स्पेस नहीं बचा तो आप लाम लिखेंगे आप इसकी प्रैक्टिस कीजिए बनाने की और यह पेपर में बहुत पार आ चुका है बहुत इंपॉर्टेंट है और पीछे के वीडियो भी आप देखी नोट्स बनाईए सबसे बड़ी बात और अच्छे तरीके से तैयारी करिए और यह चेप्टर बस आपका एक-दो दि अधुर्टेंग।